कुछ ऐसे इशारे IGNOU के तरफ से किए जा रहे हैं जिससे यह बात साफ हो चुकी है कि जिस प्रकार से जून 2020 में सभी विद्यार्थियों को बिना कोई शर्त के प्रमोशन जो है प्राप्त हो गया था, उसी प्रकार से इस बार जून 2021 के परीक्षा में भी सभी विद्यार्थियों को जो है प्रमोशन यहाँ पर प्राप्त होने वाले, चाहे वो बीएजी के स्टूडेंट हो, बीकॉम जो बीएससी, एमसीए, बीसीए या जितने भी तमाम स्टूडेंट हैं, सभी को स्टूडेंटों को फिर से यहाँ पर PROMOTE जो है मिलने वाले हैं। इस बात का पुष्टि दोस्तों एक इशारा जो IGNOU के तरफ से किए जा रहे, वो क्या इशारा है आज के इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे और चर्चा करेंगे। IGNOU जून परीक्षा 2021, IGNOU के एक इशारे से आप समझ सकते हैं कि सभी विद्यार्थियों को बिना कोई शर्त के फिर से PROMOTE मिलने वाला है। यह एक भयानक और बहुत ही अच्छी और ज़बरदस्त खुशखबरी। इसके नाम पर सभी लोग जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके वीडियो को एक बार लाइक और एक बार शेयर कर दे। दोस्तों समझो कि PROMOTE मिल गया, वो क्या इशारे हैं आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। वही कौन-कौन से इशारे क्या कर रहे हैं IGNOU की तरफ से, इसी के बारे में भी हम आपके सामने जिक्र करेंगे। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे, लेकिन आप कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताना कि आप क्या चाहते हैं, आपका दिल क्या चाहता है, परीक्षा देना चाहता है या सभी विद्यार्थियों को बिना परीक्षा के PROMOTE करना चाहते हैं। आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अपनी चाहत कि आप क्या करिएगा, परीक्षा या PROMOTE। चलिए दोस्तों कुछ आगे बढ़ने से पहले कुछ ऐसे नोटिफिकेशन के बारे में आपको हम बताएंगे, उसके बाद हम ये जो प्रमोशन वाले जो मैटर है कौन से इशारे कर रहे हैं इसके भी बारे में जिक्र करेंगे। तो वीडियो को कंप्लीट रूप से ज़रूर से ज़रूर आप देखते रहिएगा। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी नोटिफिकेशन दिया गया है, जिसमें यह बात बताया गया है कि online submission of examination form term end examination June 2021 on, ठीक है, यानी कि दोस्तों कुछ ऐसे यहाँ पर अप्रूवल मिला है जिसकी सभी के जो अंतिम तिथि वो 30 जून तक एक्सटेंड कर दी गई, जिसमें से पहला जो आता है ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म। दूसरा बार अगर बात करेंगे तो ऑनलाइन हो चाहे फिजिकल मोड में अगर आप अपने असाइनमेंट जमा कर रहे हैं जून 2021 परीक्षा के लिए, तो भी यह जो है नियम लागू होगा। इसके अलावा तीसरा पॉइंट में ऑनलाइन हो चाहे फिजिकल मोड में अगर आप कोई भी प्रोजेक्ट हो, रिपोर्ट्स हो, इंटर्नशिप हो, फील्ड वर्क्स हो या कुछ भी चीज़ अगर आप जमा कर रहे हैं जून 2021 परीक्षा को लेकर, तो भी यह जो 30 जून तक बढ़ा दिया गया।
इसके बाद चौथा पॉइंट में यह मेंशन किया गया है कि ऑनलाइन फिजिकल हो चाहे resubmission D E C E four project reports अगर आप जमा करने जून 2020 परीक्षा के लेकर, तो इसके लेकर एक हज़ार रुपया का लेट फाइन लगेगा, जिसकी भी अंतिम तिथि जो है यहाँ पर 30 जून तक बढ़ा दे। ये चार जो है बहुत ही ज़्यादा शानदार खुशखबरी है आप सभी के लिए कि वैसे स्टूडेंट जो अभी तक नहीं कर पाए थे उनके लिए दोबारा मौका दिया जा रहा है IGNOU के तरफ से। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जैसे कि प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स है उसकी भी अंतिम तिथि यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से बढ़ा दी गई है, जैसे कि हमने उस नोटिस के तहत देखे और 30 जून तक कर दिया गया। इसके अलावा जो री रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि दोस्तों अभी 15 जून है, लेकिन इसकी भी अंतिम तिथि जो है 30 जून तक बहुत जल्दी करने वाले हैं। और परीक्षा फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है वो 30 जून तक कर दी गई है, जैसे कि आप सभी देख पा रहे हैं। तो लास्ट जो है यहाँ पर अप्लाई जल्दी से 30 जून से पहले पहले कर ले। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हम यह भी बात आप सभी के पास बताना चाहेंगे कि कुछ सर्कुलर जारी किया गया है IGNOU के तरफ से। यह सर्कुलर क्या है, आइए इसके भी बारे में जान लेते हैं। दोस्तों वीडियो के साथ बन रहिएगा, बहुत कुछ हम आपको देने वाले हैं, इसीलिए वीडियो को छोड़कर कभी भी मत जाइए। दोस्तों यहाँ पर यह सर्कुलर में जारी किया गया है, इसमें बोला गया है जितने भी all teacher academy group A, जितने भी टीचर हैं, जितने भी एकेडमी है या जितने भी ऑफिसर्स हैं, सभी को जो है अटेंड करना है यहाँ पर 50%, ठीक है, 50% वेटेज के साथ जो है एम्प्लॉय जो है अपने जो है काम में लग सकते। यानी कि सिंपल सा बात है, जितने भी जोनल थे, जितने भी स्टडी सेंटर थे, जितने भी रीजनल सेंटर थे, उन सभी रीजनल सेंटर और स्टडी सेंटर को खोलने का फैसला ले लिया गया। लेकिन बात यहाँ पर कहा जाए कि वर्कर का तो 50%, ठीक है, यानी कि किसी भी स्टडी सेंटर या रीजनल सेंटर पर 20 लोग काम करते थे तो वहाँ पर अभी अब इस बार 10 लोग ही काम पर जाएंगे, इस बात को यहाँ पर ध्यान रखिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर यह भी बात लिखे गए हैं कि सभी को जो भी अटेंड करिएगा ऑफिस, सभी को कोविड नाइन्टीन को मद्देनज़र रखते हुए मास्क पहनना अनिवार्य है और फिजिकल डिस्टेंसिंग जो है आपको करना ज़रूरी है और सैनिटाइज़र का प्रयोग करना है और हमेशा जो है हाथ से और पानी से जो हाथों को साफ सुथरा करके ही रखना, जो कि कोविड नाइन्टीन को ये देखा गया। तो ये सारे चीज़ों को जो मुद्दा है यहाँ पर कहा गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ जो टाइमिंग है वो टाइमिंग भी बता दिया गया है कि टीचर को कितने बजे आने हैं, ग्रुप बी और ग्रुप सी ऑफिसर को कितने बजे आने हैं, हाउस कीपिंग स्टाफ को कितने बजे आने हैं, माली को कितने बजे आने हैं और सिक्योरिटी गार्ड को कितने बजे आने हैं। ये सारे के सारे चीज़ का जो है अप्रूवल दे दिया गया। तो ये थे आप सभी के लिए जो कि इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि IGNOU की तरफ से नए नए नोटिफिकेशन यहाँ पर देख पा रहे हैं दोस्तों। यहाँ पर जितने भी यहाँ पर नए नए नोटिफिकेशन है, मैंने सारे नोटिफिकेशन को एक ही वीडियो में कवर करने का कोशिश की है। और इसके अलावा जो प्रोजेक्ट का जो कैंडिडेट है उसके लेकर यहाँ लिंक को जो एक्टिवेटेड किया गया, ये एक नया लिंक है जो कि IGNOU ने अभी अभी जस्ट तुरंत ही इस लिंक को जो एक्टिवेटेड कर दिया गया ताकि आप सभी अपने जो 30 जून तक पहले पहले रीसबमिशन कर सकते हैं इस लिंक के जरिए। अब सीधे मुद्दे पर ले चलते हैं दोस्तों कि आप सभी को जो है कौन सा इशारा IGNOU कर रहा है, ताकि जिससे आप समझ सकते हैं कि आपका जो है प्रमोशन तय है, मतलब समझिए कि प्रमोशन मिल चुका। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे, जैसे कि अगर हम बात करते हैं जून 2020 में, तो जून 2020 में जो है आपको पता है कि प-, जो प्रमोट वाला जो नोटिस था वो 16 दिसंबर को आया था। यहाँ पर देख पा रहे हैं डेट भी आप यहाँ पर मेंशन किया गया है, 16 दिसंबर को यह नोटिस को जारी किया गया था। लेकिन परीक्षा कब होना था? जून में, जून 2020। लेकिन 6 महीने के बाद जो है IGNOU ने प्रमोशन का नोटिस को जारी किया गया। और हम हमेशा कहते थे कि आप सभी को प्रमोट मिलेगा मिलेगा, और फाइनली प्रमोट जो है दे दिया गया था। लेकिन इस बार कौन सा इशारा दोस्तों, इशारा बहुत है, आ, आप समझ नहीं पा रहे कौन कौन से इशारे आए यहाँ पर समझते हैं। सबसे पहला इशारा दोस्तों, सबसे पहला इशारा आप सभी का जो है लगातार डेट को एक्सटेंड करना, ठीक है। फॉर्म भरने की डेट एक्सटेंड कर रहे हैं, असाइनमेंट जमा करने की डेट एक्सटेंड कर रहे हैं, प्रोजेक्ट जमा करने की डेट को एक्सटेंड कर रहे हैं, बार बार जो है आपके सारे डेटे को एक्सटेंड किया जा रहा है। सेम कंडीशन हुआ था 2020 में दोस्तों, 2020 में भी इसी प्रकार से IGNOU जो है बार बार डेट को एक्सटेंड करते जा रहे थे। परीक्षा फॉर्म भरने की डेट को बढ़ा दिया 15 दिन, असाइनमेंट जमा करने की तिथि को बढ़ा दिया 15 दिन, इस प्रकार से जो है डेट को बढ़ाते गया और फाइनली अंतिम में एक नोटिस जारी कर दिया गया कि जून वाले को जो भी जून 2020 का जो परीक्षा था सिर्फ फाइनल ईयर का स्टूडेंट को होगा, बाकी लोगों को प्रमोशन दिए दिया जाएगा। तो सेम कंडीशन इस बार भी होने वाला है दोस्तों, इसीलिए आप सभी निश्चित रहें और अपने आप को पूरा अगले सेमेस्टर या अगले ईयर्स के लिए तैयारी हो जाए। लेकिन, लेकिन दोस्तों अभी जाइएगा कहीं पर भी नहीं। यहाँ पर हम एक मुद्दे बात करेंगे कि प्रमोशन, प्रमोशन कहने का मतलब फाइनल ईयर को किसी भी प्रकार का कोई प्रमोशन नहीं मिलेगा। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि फाइनल ईयर को भी प्रमोशन मिले तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना पड़ेगा और कमेंट करना पड़ेगा, तब जाकर कुछ उम्मीद होगा कि फाइनल ईयर को भी प्रमोशन जो है प्राप्त हो जाए।
अदरवाइज जैसे रूल्स यह निकाले गया था 2020 में, उसी प्रकार से 2021 में सेम कंडीशन को अप्लाई करके और सभी विद्यार्थियों को बिना शर्त के PROMOTE कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आप कमेंट ज़रूर आप हमें करिएगा कि आप क्या चाहते हैं, PROMOTION देना चाहते हैं या परीक्षा लेना चाहते हैं। तो आपको हम बता दिए कि कौन-कौन से इशारे आपको कर रहे हैं जो कि आपको यह उम्मीद लग सकते हैं कि आपका परीक्षा जो है रद्द हो जाएगा और आप बिना कोई शर्त के PROMOTE हो जाइएगा। तो है ना काफ़ी मज़ेदार, काफ़ी जानकारी वाला नोटिफिकेशन। दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।